कि जैसे हम लोग आते हैं पटना जंग्शन पर तो यहीं लोकेशन है यह यह गेट नंबर थ्री है सो बैसिकली जिस चीज का बात कर रहे थे वह यहीं है रिलेक्स एंड गो बता दें कि अभी आहें स्टेशन के साइड तो सोचे क्यों आप लोगे शाथ एक नया अपडेट ज घंक देखें हैं वह फेसिलीटि स्टाट हो यह आ है पतना जंक्शन पर जैसंब पड़ें हैं अभी तक देखे नहीं तो चलते इंक्वाइडी करते हैं पर किस에서 together और क्या सबीक्ma चाहईा आपडेट क्योंकि यह अभी तक फिलाल तो हम कहीं यूटूब पर नहीं देखें वैसे न्यूज में पढ़े थे तो इस वाज़े से यह व्लॉग नहीं बना पा रहे थे वाद जैसे इस साइड आया है तो सुचे क्यों ना आप लोग के साथ यह व्लॉग शेयर कर दिया जा है क्योंकि अच्छा लोग जो है वह शैर से अप गौओं के तरफ जाएंगे क्योंकि आप लोग जान रहा है कि महापर्व छट-पूजा आ गया है और चट्पूजा का जो है मैं वह स्टार्ट हो गया है और उसका तयारी आपको बता दे कि डिवाली के नेक्स दे से से हो जाता है और यह रहा पना पटना जंक्षन की खुबसूरत ना जंक्षन जो किầnसे युक्षी चजी हो गया है और अब शे लिस्लिए क्या कूछ नया नया चीज देखने को मिलता है पतना मुझे का कि एक फैक मिए विए तो हम पडहे थे गेट नंबर 3 के पास है गेट नंबर 3 कुन इप और है वह छल्क के देखते हैं कि अभी आ दो फैसरे स्प्सक्राइब मेल्ट लोकेशन पराइए गेट नंबर 3 अपतन यह कुछ सा है इन ध् настолько No.4 यहाँ नहीं है लंब्र थी पर है कि अ कि अ पास हम आते हैं ठीक है एक मेंटर को अगर बताएं तो आगे हैं गेट नमबर थ्री के पास और यहां पे वह सोफा वाला जो न्यूज हम पढ़े हैं जो की मसाज सोफा जो स्टार्ट हुआ है वह देखने को नहीं मिल रहा है वैसे चेक करते हैं वैसे तो गेट नमबर तीम प तो यह कब से स्टार्ट हुआ है और कि तीन-चार महिना हो गया है तो इसके लिए क्या मतलम क्या चार्ज रहता है gyährt यह सब बता दीजेगा कितना 10 मिनिट का 10 मिनिट का 60 रूपया है और 100 रूपया 15 मिनिट का है अच्छा और यह रहा वो सोफा मसाज सोफा है जैसा कि हम लोग कभी वैशनोदेवी या कहीं भी हिल स्टेशन पर जाते थे बहुत सारे ऐसे जगह पे जहां यह सब फैसिलीटी मिलता था तो पटना जंक् फैसिलीटी यह भी हम लोग के साथ है क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जो ट्रावलिंग करके ठक जाते हैं और उनको और भी ट्रावल करना होता है तो रिफ्रेस्ट होने के लिए काफी अच्छा उप्सन है जिनको कंटिनेवर्स ट्रावल करना है और पट्टा जंक्शन पर रुक रहा है आधे गंटे के लिए तो रिफ्रेस्ट करने का काफी अच्छा इसका टाइमिंग क्या है 11 से सुबह 11 वजे से रात के 9 बजे तक टाइमिंग है इसी टाइम में यह चलता है चलिए बढ़ियां है एक छोटा सा अपडेट था वही शेयर करना था बढ़ियां और यह जैसे हम लोग पटना जंक्शन में इंट्री करते हैं यह गेट नंबर 3 है तो जैसे इंट्री करते हैं तो यहीं पर यह स्पॉट पर है तो अभी हम लोग चलते हैं बाहर के तरफ और यह चोटा साफ डेट था जो आप लोग के शेयर करना था वैसे गेट नंबर 3 यह लोकेशन है आप लोग जैसे आते हैं और यहीं पर वह फैसिलीटी अबलेबल है तो काफी अच्छा लगा यह जानके और इसके बारे में बहुत लोग वीडियो नहीं बनाए थे तो हम सुचे क्यों ना हम बनाए एक छोटा ही सा वीडियो रहेगा बट आप लोग के लिए और साथी साथ काफी हाइटेक होते जा रहा है और यह काफी अच्छा है मतलब हमारे पटना वाशियो जो भी पटना बिहार में जो भी ट्रावल करते हैं पटना जंक्शन से उन लोग के लिए काफी बेस्ट है इस व्लॉग को यहीं इंड कर देंगे एक छोटा सा व्लॉग रहेगा क्योंकि इस सब्सक्राइब कर दें और बस कुछ नहीं आप लोग बस वीडियो पे प्यार बनाए रखिए अपने भाई को प्यार दीजिए धेर सारा और अपने भाई को सपोर्ट कीजिए वैसे मेरा चैनल का जो है वो 10 के कंप्लीट हो गया है तो थैंक्यू सो मच आप लोग के सपूर्ट के बिना यह पॉसिबल नहीं था और आप लोग के सपूर्ट के से ही यह 10 के हुआ है और आने वाले टाइम में 100 के भी हो जाएगा अगर आप लोग का सपूर्ट और प्यार बनाए रखे तो चलते हैं आपने काम के तरफ बैक टू वर्क और आज का ब्लॉग यहें कर देंगे मिलते हैं जल्दी नेक्स ब्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई बाई